आधणी मुख्यमंत्री जी के कारिक्रम के पहले हम सभी लोग मंच पर बैठे हुए थे प्रदेश सरकार की मंत्री आधणी गुलाब देभी जी हमारे बगल में थी और वो एक राजा दस्रत के कहानी सुना रही थी और उस कहानी को सुनाते सुनाते एक भावक पल आया उसकी वज़े से आखों में आसु आया और इसलिए में वहां से हट गई क्योंकि मुझे पता था कि आखों में आसु देखके यहां पर कुछ और का मतलब कुछ और निकलेगा लेकिन उसके बाद भी वो वीडियो में कैद हो गया वो सिर्फ और सिर्फ राजा दस्रत की कहानी का भावक चरता बाकी कुछ नहीं